आपको ये पता ही होगा कि चान पर पहला कदम नील आर्मस्ट्रॉम ने रखा था तो आप ये भी सुनते आ रहे होगी कि उस कदम का निशान भी भी चान पर मोजू थी तो ये रहस्य बना हुआ है कि ओ आज तक वहा कैसे मोजू दे कि चंद्रमा मिट्टी की और चट्टानों और धूल की एक परत में ढखा हुआ है साथ ही मिट्टी के कन भी इस परत में मिश्रीज होते हैं इसलिए चान की सता पर पेर के हड़ जाने के बाद भी पेरों के निशान बने रहते हैं और वो कभी नहीं मिट्टे मार्क रॉबिन्स का कहना है कि चंद्रमा पर मोजो अंतरिक शैत्रियों के पेर के निशान लाखों सालों तक वैसे ही रहेंगे क्योंकि चंद्रमा पर वायो मंडल भी नहीं है तो दोस्तो एसी मज़ेदार वीडियो के लिए आप मेरे साथ जुडे रहे हैं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए और शेर कीजिए